पिछले साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा Tejas L C A mark दो फाइटर जेट को हरी झंडी मिली थी। अब इसके प्रोटोटाइप को बनाने की अनुमति मिल गई है। इस स्वदेशी मल्टीरोल सुपरसोनिक फाइटर जेट्स की पहली उड़ान 2 दिसंबर 2024 में होगी। साल 2027 से उनका उत्पादन शुरू हो जाएगा। इन विमानों के आने से पुराने वायुसेना के विमानों को हटाया जा सकेगा। Tejas MARK-2 एक अत्याधुनिक 17.5 टन का सिंगल इंजन वाला सुपरसोनिक एयरक्राफ्ट है। वायुसेना में इसके आने से पुराने मिराज 2000, जगुआर और मिग उनतीस एयरक्राफ्ट्स को हटाने में मदद मिलेगी। साल 2027 से उसका पूरा उत्पादन शुरू हो जाएगा। Tejas MARK-2 के प्रोटोटाइप का विकास एक साल में हो जाएगा। इसी दौरान हम इसके ट्रायल्स और अन्य विकासात्मक कार्य पूरा कर लेंगे। डीआरडीओ को लगता है कि अगर एवियोनिक्स और अन्य क्षमताओं की बात करें तो इसे राफेल क्लास एयरक्राफ्ट की श्रेणी में रखा जा सकता है, जबकि इसका वजन कम है। डीआरडीओ फिलहाल Tejas MARK-2 में जी ई चार सौ चौदह इंजन लगाएगा। ये G E four hundred four S का एडवांस वर्जन होगा। यह इंजन फिलहाल तिरासी L C A mark one A में लगे हुए हैं। फिलहाल भारतीय वायुसेना के पास तीस एल सी ए तेजस विमान मौजूद हैं। Tejas MARK-2 फाइटर जेट में एक या दो क्रू बैठ सकेंगे। लंबाई सैंतालीस दशमलव एक एक फीट होगी। विंगस्पैन सत्ताईस दशमलव एक एक फीट और ऊंचाई पंद्रह दशमलव एक एक फीट होगी। अधिकतम टेक ऑफ वजन सत्रह हज़ार पाँच सौ किलोग्राम होगा। यह अपने साथ छह हज़ार पाँच सौ किलोग्राम वजन के हथियार उठाकर उड़ सकेगा। Tejas MARK-2 फाइटर जेट की सबसे बड़ी ताकत होगी उसकी गति। यह अधिकतम 2385 किलोमीटर घंटा की स्पीड से उड़ेगा, यानी दुनिया के सर्वश्रेष्ठ फाइटर जेट्स की गति को टक्कर देगा। इसकी कुल रेंज 2500 किलोमीटर है, जबकि कॉम्बैट रेंज 1500 किलोमीटर होगी। यह अधिकतम छप्पन हज़ार सात सौ अट्ठावन फीट की ऊंचाई तक उड़ान भर सकेगा। इसमें तेरह हार्ड पॉइंट्स होंगे, यानी तेरह अलग अलग प्रकार के हथियार या फिर उनका मिश्रण लगाया जा सकता है। इसमें हवा से हवा में मार करने वाली Mica, A S R A A M, Meteor, Astra, N G C C M, हवा से सतह पर मार करने वाली BrahMos N G A L C M, L R L A C M, storm shadow, crystal maze लगाने की योजना है। एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम एक दो तिहाई लगाया जाएगा। इसमें प्रेसिशन गाइडेड म्यूनिशन यानी बम भी लगाए जाएंगे। इन प्रेसिशन गाइडेड म्यूनिशन में शामिल हैं स्पाइस लेजर गाइडेड बमों में सुदर्शन बम लगाया जाएगा। इसके अलावा cluster munition, loitering munition, Cats Alpha और अनगाइडेड बम लगाए जा सकते हैं।
LCA Mark two fighter jet में जो एवियोनिक्स लगे हैं वो उसे दुश्मन का पता लगाने, हमलों से बचने में मदद करेंगे। इसमें एलआरडीई उत्तम SR radar, DARA unified electronic warfare suite, DARA dual colour missile approach warning system, DCMAWS और DARA targeting pod लगे होंगे। HAL द्वारा 2036 तक 120 से ज़्यादा Tejas fighter jets MK2 का निर्माण किया जाएगा।